तो हेलो दोस्तों, आ गए एक और नए वीडियो के साथ और इसमें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप किसी भी डिजिट के हर एक, किसी भी नंबर के हर एक डिजिट का सम कैसे निकाल सकते हैं। वो चाहे कितना भी बड़ा नंबर हो, इस मेथड से उसका सम, उसके हर एक डिजिट का सम निकल जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक और बात बता दूं कि इसमें मैं आप लोगों को While loop के बारे में भी बताने वाला हूं, तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने लिखा है import java dot util dot star, उसके बाद सेमी कॉलन, उसके बाद क्लास सम, फिर bracket open, public static void main string A R G S bracket open bracket close, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज किया मैंने फर्स्ट ब्रैकेट, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट मैंने स्टार्ट किया है। उसके बाद लिखा है scanner S C is equals to new scanner system dot in, उसके बाद सेमी कॉलन। ये सब जैसे मैंने लिखा है आप लोगों को वैसे ही लिखना ज़रूरी है, नहीं तो प्रोग्राम में एरर शो करेगा। उसके बाद मैंने तीन वेरिएबल इंटीजर डेटा टाइप के तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं, ए, डी और एस। ए में मैं उस नंबर को स्टोर करने वाला हूँ जिस नंबर का सम आप लोग हम लोग निकालने वाले हैं। यानी यहाँ पर मैंने ए का एक वैल्यू दे दिया पहले से ही। आप कर क्या कर सकते हैं, आप एक्सेप्ट भी कर सकते हैं उस नंबर को, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप कोई भी नंबर डालें, आपको इस मेथड से सम ज़रूर मिल जाएगा। और डी और एस इसका भी यूज़ आपको आगे पता चलेगा। और एस को मैंने इनिशियली ज़ीरो किया है। तो चलिए While loop मैंने ओपन किया। While loop कैसे लिखना है आप लोग देख लीजिए। While loop का डब्लू स्मॉल होना चाहिए, एच आई एल सब स्मॉल होना चाहिए। उसके बाद एक ब्रैकेट ओपन किया, उसके अंदर कंडीशन लिखा है A not is equals to zero. जब तक कि ए, ए का वैल्यू ज़ीरो नहीं हो जाता तब तक ये लूप के अंदर वाला स्टेटमेंट रन करेगा। आप समझ रहे हैं बात? ये लूप तब तक रन करते रहेगा जब तक कि ए का वैल्यू ज़ीरो नहीं हो जाता। तो उसके बाद ब्रैकेट ओपन करने के बाद मैंने लिखा है d is equals to A mod ten. ये बात आप समझिए सही से। मॉड्यूलस का मतलब होता है, ये जो परसेंटेज वाला साइन दिया है उसको मॉड्यूलस बोलते हैं कंप्यूटर, कंप्यूटर Java लैंग्वेज के मुताबिक। यहाँ पर ए मॉड टेन का मतलब क्या हुआ, मॉड्यूलस आपको जो रिमाइंडर आता है डिवाइड करने पे, जैसे कि आपने किया 59 फिफ्टी नाइन को टेन से डिवाइड किया, ठीक है, उसका रिमाइंडर कितना आ रहा है, नाइन। तो ये जो मॉड्यूलस फंक्शन है वो आपको नाइन प्रोवाइड करेगा। आपको किसी भी जो डिवीज़न है उसका रिमाइंडर जो आता है वो मॉड्यूलस फंक्शन आपको प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर हमारे पास नंबर क्या है, सिक्स फोर्टी सेवन। तो ए मॉड्यूलस टेन, ये जब मॉड्यूलस आप करिएगा तो रिमाइंडर देगा, तो रिमाइंडर यानी कि लास्ट वाला जो डिजिट है वो डी में स्टोर हो जाएगा। देखिए आप लोग ठीक से, तो मैं आपको डिवीज़न बताता हूँ। सिक्स फोर्टी सेवन, तो टेन सिक्स जा सिक्सटी हुआ, फोर बचा फोर्टी, फोर बचा और फिर सेवन फोर्टी सेवन, फिर टेन फोर जा फोर्टी, उसके बाद लास्ट में क्या बचा सेवन, वो हो गया आपका रिमाइंडर, तो वो डी में स्टोर हो गया। तो आप सिंपल लैंग्वेज में इतना समझ लीजिए, आप जिस भी नंबर का मॉड्यूलस टेन से करिएगा वो आपको लास्ट डिजिट उठाकर दे देगा, यानी कि डी में यहाँ पर स्टोर हो गया है सेवन। और उसके बाद मैंने क्या लिखा है, S is equals to S plus D. यहाँ पर एस का वैल्यू मैंने इनिशियली ज़ीरो किया था, तो यहाँ पर ज़ीरो प्लस डी यानी कि अभी एस में स्टोर हो गया सेवन। उसके बाद मैंने क्या किया है, A is equals to A by ten. A by ten का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो लास्ट वाला डिजिट है वो एलिमिनेट हो जाएगा और ए में आपका सिंपली बचेगा सिक्सटी फोर। ऊपर वाला जो मॉड्यूलस है वो आपको वैल्यू लौटा रहा है सेवन, लेकिन वो एलिमिनेट नहीं हो रहा है, नंबर से वो बाहर नहीं निकल रहा है। लेकिन ये जो ए बाई टेन है वो आपका लास्ट वाला जो डिजिट है उसको निकाल कर जितना नंबर बच रहा है वो आपको प्रोवाइड करेगा। या आप ऐसे समझ लिए सिक्स फोर्टी सेवन को जब आप टेन से डिवाइड करिएगा तो उसका क्वोशेंट क्या आएगा, क्वोशेंट, उसका क्वोशेंट सिक्सटी फोर आएगा। आप डिवाइड कर कर देखिएगा तो ये ए बाई टेन आपको क्वोशेंट देता है और जो मॉड्यूलस फंक्शन है वो आपको रिमाइंडर देता है। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पर इसी तरह से जब ए का वैल्यू सिक्सटी फोर हुआ और यहाँ पर उसके बाद मैंने ब्रैकेट बंद किया है, तो 64 होने के बाद while loop का जो कंडीशन है उसमें चेक करेगा A not is equals to zero, A अभी तक ज़ीरो नहीं है, तो फिर कंडीशन के अंडर एंटर करेगा और उसके बाद फिर क्या होगा देखिए, D is equals to A mod ten, A का वैल्यू अभी कितना है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर मॉड्यूलस टेन आपको कितना मिलेगा फोर, और एस का वैल्यू पहले कितना था सेवन, तो S is equals to S plus D यानी कि सेवन प्लस फोर इलेवन हो गया। और उसके बाद क्या किया है मैंने, A is equals to A by ten, तो अब फिर से जो लास्ट वाला जो इस मतलब कि ए में अभी क्या स्टोर है सिक्सटी फोर, तो उसका लास्ट वाला जो नंबर है उसको एलिमिनेट कर देगा फिर से, यानी कि सिक्सटी फोर में से फोर निकल गया, बचा ए में सिक्स।
बचा ए में सिक्स और सिक्स फिर घूम कर गया, चेक किया A not is equals to zero, अभी भी ए का वैल्यू ज़ीरो नहीं हुआ है, तो D is equals to A modulus ten. यहाँ पर सिक्स को जब आप टेन से डिवाइड करिएगा तो रिमाइंडर सिक्स मिलेगा, टेन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो और रिमाइंडर बचा सिक्स। तो यहाँ पर डी में सिक्स स्टोर हुआ और एस का वैल्यू क्या था, सेवन प्लस फोर इलेवन, तो S is equals to eleven plus कितना हुआ सिक्स, इलेवन प्लस सिक्स सेवनटीन। फिर A is equals to A by ten, six by ten हुआ तो क्वेश्चन में कितना आया ज़ीरो, और ज़ीरो आने के बाद क्या हुआ, फिर से कंडीशन में चेक करने गया A not is equals to zero, A not is equals to zero अब नहीं हुआ, अब इक्वल्स टू ज़ीरो हो गया, तो अब While loop से टर्मिनेट कर जाएगा। और अब इसके बाद वाला जो मैंने कंडीशन लिखा है system dot out dot print L N SumOfDigits quote close plus S, S में आपका सम ऑफ डिजिट स्टोर हो गया और उसको मैंने प्रिंट करा दिया, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज किया, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज किया। अब आपके दिमाग में ये बात भी आ रहा होगा कि अगर सिर्फ सिंगल डिजिट होता, यानी कि मान लीजिए सिर्फ सिक्स होता, तब क्या होता, तो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। While A not is equals to zero, six not is equals to zero होता तो D is equals to A mod ten, A में सिक्स होता तो सिक्स मॉड टेन कितना होता सिक्स। फिर S is equals to S plus D, यानी कि S is equals to S plus D में एस में सिक्स स्टोर हो जाता। फिर A is equals to A by ten करने पर पहली बार में ही ए में ज़ीरो आ जाता और ये फिर टर्मिनेट कर देता। यानी कि सिंपल लैंग्वेज में आप समझ लीजिए, अगर कोई भी टेन से छोटा नंबर रहेगा तो उसका कोई सम नहीं निकलेगा, वो सिंपली रिटर्न हो जाएगा। वो भी इस प्रोसेस में एंटर करेगा लेकिन उसका आंसर सिंपली रिटर्न हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, मैंने आपको पहले ही बोला। लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय।